सुमीद बताएं कौन से स्टॉक्स हैं जो ने नजर अकनी होगी जिन पर करता है तो जो minimum profit वो कमा सकता है इस buyback से वो 4.4% का होगा entitlement ratio के हिसाब से उसके अलावा WPIL एक small cap company करीब 1000 करोड का market cap है इस company का उसको एक नया order win मिला है government of West Bengal से 431 करोड का यह order है जो मिला है उसके लिए अगर आप करेंगे तो order to market cap ratio जो है वो करीब 42% का हो जाता है इस company के लिए अब company को एक water reservoir बनाना है और जो completion period है इस order का वो करीब 24 months का है आखिर मैं dynamic tech भी focus में रहेगा क्योंकि company को Airbus से एक नया order मिला है यह जो order है वो escape hatch door बनाने का है Airbus की नई aircraft जो launch हुई है A220 उसके लिए अभी company ने इसका order size तो नहीं announce किया है बड़े नई aircraft है और उसका order मिला है तो काफी बड़ा हो सकता है company के लिए और company ने यह भी कहा है कि company Airbus के साथ 2006 से काम कर रही है राइट के लिए मिस्टर साबू भी हमारे साथ जुर गया हमारे एक और टेकनिकल गेस्ट अजीत मिश्रा भी अब हमारे साथ है अजीत बॉनिंग बताएं बाजार पर sentimental impact लगाता दिख रहा है inflation के data जो Friday को आए उसने global market को परिशान किया eventual impact domestic market पर पड़ा अब US Fed Interest Rate Decision के मीटिंग आज से शुरू होती भी दिखी है इससे ठीक पहले बाजार में concerns है निफ्टी बैंक निफ्टी पर ट्रेडिंग व्यू आपका क्या है अब दुबारा से हम मार्च लोग के पास आ गए है जिस एडिया के पास हमने में में आये थे और वहां से रिकवरी देखने को मिली थी तो काफी critical area होगा मेरे साब से 15-650 का उसके नीचे गए तो फिर आप 15-450 मान के चलिए next immediate target होगा उसके बाद obviously जिस तरह किसा हम pattern में trade कर रहे हैं तो वो levels काफी नीचे के आते हैं तो अभी एसाब से 15-450 आपको ध्यार में रखना चाहिए और उपर पर अगर रिकवरी आती है तो 15-900 से लेकर 16-200 ये zone काफी strong resistance के तरह करने वाला है तो sell on rise market है when it comes to index similar trend banking index में भी है देकि banking ने lead किया था recovery को जब हमने rebound दिखाया था off late but अब 36,000 के आगड़े को cross महीं कर पाया तो वहां से अब जो pressure भी आ रहा है वो equally strong आ रहा है तो मेरे साब से यहाँ पर 32-400 तक की levels नीचे बे खुले होगा है अब 33,000 से लेकर 32-400 यह जोन आपको देखना है when it comes to support और उपर 33,700 से लेकर 34,500 का जोन यहाँ पर अगर आपको दुबारा से banking index में recovery दिखती है तो वह एक selling की opportunity होगी तो दोनों इंडेक्स में आपको दिखाने है जरूरी है बात करना इस पाक फिर हम अपने सारे चैनल सारे टेक्नली पार्टनेट से बात करेंगे बेर मार्केट के अंदर सो पॉइंट की दूरी रह गई है बैंक निफ्टी की वो टेरिटरी के अंदर घुसने के लिए अगर आप लेकिए आए हमने आपके लिए चार्टी बढ़ आया है अगर आपके लिए बिलो 33,000 इस बेर मार्केट है इंग बिलकुर टॉप से 20 परसे बेर में खुलेगा और मल्टिपल रिजिस्टन्स जो ब्रेक हुए है इसमें अब क्या दिखना चाहिए आपके लिए मार्केट का